आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं duplicate और copy properties from. ठीक है, तो इसको पहले स्टार्ट करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि duplicate होता क्या है। Duplicate CorelDRAW का एक ऐसा ऑप्शन है जिसके थ्रू किसी भी ऑब्जेक्ट का duplicate पिक्चर निकालते हैं। जैसे कि आप यहाँ मैं एक रेक्टेंगल बनाता हूँ, ठीक है, इस रेक्टेंगल का मैं कलर कर देता हूँ ब्लू। अब इसको मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं सेलेक्ट किया और इस प्रकार से मैं ड्रैग करके राइट क्लिक बटन प्रेस किया, ठीक है। तो अब मैं इसका रिपीट चाहता हूँ, इसका और एक आधू को और चाहता हूँ। तो अब आप क्या करते हो, कंट्रोल डी बटन प्रेस करते हो, जितना आपको copy चाहिए, ठीक है। इसी चीज़ को आप एडिट मेन्यू पर जाकर, इसी चीज़ को आप एडिट मेन्यू पर जाकर यहाँ देखिए duplicate लिखा हुआ ना, duplicate पर क्लिक करके आप यहाँ ला सकते हैं, ठीक है। तो यही होता है आपका duplicate. आगे है copy properties from, ठीक है। ये क्या होता है, ये प्रॉपर्टीज copy करता है। जैसे कि आप यहाँ रेक्टेंगल जो आप देख रहे हो, इसका मैं क्या करता हूँ, कुछ कलर डिजाइन चेंज कर देता हूँ। जैसे कि ये ब्लू है तो यहाँ पर गया, यहाँ से मैं इसको ड्रैग किया, कलर इसका मैं रेड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ देखिए कलर दो, एक ब्लू और रेड कलर का मैंने एक रेड पैटर्न बनाया, ठीक है। एक सर्कल बनाते हैं, ठीक है। अब यही जो कलर पैटर्न है मुझे इस सर्कल में चाहिए, तो इसके लिए मुझको क्या करना पड़ेगा, एडिट मेन्यू पर जाना पड़ेगा। यहाँ से भी एक बार जूम कर लेता हूँ। एडिट मेन्यू पर गए, copy properties from पर क्लिक किए। क्या क्या copy करना है, आउटलाइन, आउटलाइन कलर और फिल, ये तीनों चीज़ copy करना है। ओके किया, कहाँ से copy करना है, इस रेक्टेंगल से क्लिक किया। ये जैसे मैंने क्लिक किया इसका सारा प्रॉपर्टीज इसमें आ गया। ये कहलाता है copy properties from, ठीक है।